Hello friends, आप देख रहे हैं Srishti Creative Idea channel. तो देखिए फ्रेंड्स, आज काफ़ी टाइम के बाद मेरे गार्डन में से एलोवेरा निकला है। मैं काफ़ी बार एलोवेरा यूज़ कर चुकी हूँ, तो बहुत मुश्किल से ये थोड़ा सा एलोवेरा निकला है। मैंने इसको छील लिया है और मिक्सी के जार में डालकर इसको मैंने पीस दिया है। तो आज होम मेड senitizer बनाने वाले हैं और आज का वीडियो, आज का senitizer मेरी बेटी बनाएगी। तो मैं पहले आपको सारा सामान बता देती हूँ। अपने गार्डन का हमने लिया है एलोवेरा जेल, डेटॉल सबके पास होता ही है तो हमने डेटॉल लिया है, ग्लिसरीन लिया है हमने, और हमने लिया है tea tree oil, essential oil बोलते हैं। अगर किसी के पास इसेंशियल ऑयल नहीं है तो कोई भी खुशबू वाला तेल आप ऐड कर सकते हैं, जैसे कि ये बादाम ऑयल जो मार्केट में इजीली मिलता है, आप ये भी डाल सकते हैं। हमें बस दो ही ड्रॉप डालने हैं, तो आप कोई भी ऑयल डाल सकते हो। तो senitizer की मार्केट में कितनी दिक्कत है और कितनी डिमांड है आप सब जानते ही हैं। तो आज का वीडियो इसी टॉपिक पर है कि हम घर पर इजीली कैसे senitizer बना सकते हैं अपने लिए और अपने आसपास के मेंबर्स के लिए। जो भी senitizer जिसको भी ज़रूरत है आप उसको ये senitizer बनाकर दे सकते हो और एक सच्चे इंडियंस का फ़र्ज़ निभा सकते हो।
हमने लिया है एलोवेरा अपने गार्डन से। अब हम इसमें मिलाएँगे दो चम्मच डेटॉल। अब हम इस अब हम इसे मिक्स करेंगे। अब हम इसमें ग्लिसरीन लेंगे आधा चम्मच। अब हम इसे मिक्स करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे इसेंशियल ऑयल टू ड्रॉप्स। अब हम इसे मिक्स करेंगे। अब हम इसे खाली बोतल में भर लेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, पहले हम इसे छान लेते हैं। इसे अच्छे से छानने के बाद फिर हम किसी बोतल में भरेंगे, क्योंकि एलोवेरा का जो जेल है, जो पल्प है, वो अच्छे से पिसता नहीं है। ये देखिए, ये काफ़ी मोटा है, तो हम इसे इसीलिए अच्छे से छान ले रहे हैं, क्योंकि अगर हमने किसी स्प्रे वाली बोतल में इसको भर दिया तो ये स्प्रे में अटक जाएगा और हमारे किसी काम का नहीं रहेगा। तो मैं इसे छान कर बोतल में भर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा होम मेड senitizer बनकर रेडी हो गया है। आप इस पर लिड लगा कर रखिए और जब भी आपको इसको यूज़ करना हो इसको अच्छे से सेक कीजिए और टू ड्रॉप्स अपने हैंड पर डालिए या जिस भी चीज़ को आपको सैनिटाइज़ करना हो, जैसे कि आपका मिरर, आपका टेबल, आपकी चेयर, आपका टीवी, आपका रिमोट, कुछ भी उस पर टू ड्रॉप डालिए और उसको अच्छे से पोंछ दीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने इसमें डेटॉल यूज़ किया है। ये एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती है। डेटॉल के बारे में मुझे आपको ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। हमने इसमें एलोवेरा जेल ऐड किया है। तो एलोवेरा में एंटी फंगल और एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती है। कहने का मतलब है कि एलोवेरा जेल जर्म्स जो होते हैं उन्हें हंड्रेड परसेंट किल कर देता है। तो इसलिए एलोवेरा जेल को इसमें ऐड करना बहुत ही ज़रूरी है। तो कहने का मतलब ये है कि आप सभी को अपने गार्डन में, अपने घर में एलोवेरा के प्लांट ज़रूर लगाने चाहिए। हमने ग्लिसरीन ऐड किया है। ग्लिसरीन हमारे आ, किसी भी चीज़ में हम उसको यूज़ करते हैं तो वो स्किन पर एक सॉफ्टनेस के तो देता ही है, साथ ही वो स्किन में जाकर अपना एब्जॉर्ब हो जाता है और अपना काम जो है, जो भी उसका काम है उसको फास्ट कर देता है। इसेंशियल ऑयल हमने इसमें ऐड किया है। तो इसेंशियल ऑयल में भी एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ होती हैं। किसी भी चीज़ के फंगल से या किसी भी चीज़ के इन्फेक्शन से हमारा इसेंशियल ऑयल हमें बचाता है। और इस वाले हमने senitizer में इसको यूज़ किया है। यूज़ करने का मतलब सिर्फ इतना है कि आपको इसमें से अच्छी सी स्मेल आए। अगर आपके पास, किसी के पास भी ये नहीं है तो जैसा कि मैंने बोला, कोई भी खुशबू वाला आप ऑयल इसमें ऐड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा आज का टॉपिक, आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को जितने भी आपके फैमिली मेम्बर और फ्रेंड्स हैं सबके साथ शेयर कीजिए ताकि वो घर पर ही अपना senitizer बना सके। और इस senitizer को बनाने का सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट फ़ायदा ये है कि हमें पता है कि ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल है, क्योंकि मार्केट में आजकल senitizer की कमी हो गई है तो बहुत सारे लोग पता नहीं क्या क्या मिला के डुप्लीकेट senitizer बना रहे हैं और उसे मन चाहे रेट में बेच रहे हैं। मन चाहा रेट का मतलब है जो चीज़ हमें दस रुपये की मिलती थी आज वो हमें सौ रुपये की मिल रही है। तो इसीलिए घर पर senitizer बनाइए, अपने पैसे बचाइए और जिसको ज़रूरत हो senitizer की उसको दीजिए। ओके friends, video अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट करके ज़रूर बताना आपको किस टॉपिक पर वीडियो देखना है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे से टॉपिक के साथ। Thanks for watching, have a nice day.